हेलो दोस्तों कैसे हो जी आप लोग तो आज मैं फिर से लेके आगया हूँ एक और कमाल की वीडियो जिसमें मैं आपको बहुत से अमेजिंग और फैसिनेटिंग फैक्ट्स बताने वाला हूँ क्या आपको पता है ये जो जगा है एडम स्पीक इसे चार धर्मों के लोग अपना धार्मिक इस्थल मानते हैं और इस पीस में सबसे पहले उगा कर खाया जाने वाला फूड ये है और क्या आपने कभी सोचा है कि वैडिंग रिंग हमेशा इस फिंगर पर ही क्यों पहनते हैं ऐसे और भी कमाल के फैक्ट्स जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक चरूर देखे फैक्ट नमबर वन ब्लूटूथ टेकनोलिजी के बारे में तो हम सब जानते हैं जिसके सेरिट और जेंडर के इंडिया में बैन होने के बाद अलगी वैली हो गई है लेकिन क्या आपको पता है कि इस वायरलेस टेकनोलिजी का नाम ब्लूटूथ टेन्मार्क के सेकंड किंग हेराल्ड ब्लूटूथ के नाम पर पड़ा है क्योंकि इसको नाम देने वाले मानते थे कि जैसे किंग हेराल्ड ब्लूटूथ ने टेन्मार्क के ट्राइब्स यानि जन जातियों को एक ही किंडम में युनाइट किया वैसे ही ये technology सभी devices को unite करेगी आप Statue of Unity के बारे में तो जानते ही होंगे जो कि वर्ल्ड का सबसे tallest statue है लेकिन क्या आपको पता है कि Statue of Unity के बनने से पहले वर्ल्ड के top 3 tallest statues लौड बुद्धा के थे आप अपनी स्क्रीन पर वर्ल्ड के top 5 tallest statues की list देख सकते है ये जो आप अपनी स्क्रीन पर हर्ट की मेज देख रहे हैं ये एक वेल के हर्ट का रेपलिका है वेल्स का हर्ट किसी भी जीवित प्रानी में पाया जाने वाला सबसे बड़ा हर्ट होता है और अगर मैं इसके size की बात करूँ तो ये एक small car के size जितना हो सकता है और इसका वजन 680 kg तक हो सकता है पलैकियोडी सेल जिसे की इंग्लिस में Salt Palace बोलते हैं ये होटेल दुनिया के सबसे अजीब होटेल्स के लिस्ट में सामिल है क्योंकि ये होटेल Salt यानि नमक से बना हुआ है और ये बोलीविया में है इस होटेल को बनाने में 14 इंच के 10 लाख Salt Blocks लगे ना सिर्फ होटेल बलकि होटेल की चेयर्स, टेबल्स, बैड्स, सब कुछ नमक का बना हुआ है एक तीर्थ इस्थल किसी एक धर्म के लिए तीर्थ हो सकता है जैसे की केदारनाथ हिंदूस के लिए मक्का मदीना इस्लामिक पीपल के लिए लेकिन स्रीलंका में एक धार्मिक इस्थल है एडम स्पीक जो की अपने एक पवित्र पद्चिन स्रीपद के लिए फेमस है और इस पद्चिन को एक या दो धर्मों के लोग नहीं बलकि चार धर्मों के लोग पवित्र मानते हैं इसमें हिंदुईज्म, इसलाम, बुद्धिज्ट और क्रिस्चैनिटी के लोग सामिल हैं ये 5 फीट 11 इंच उचा श्रीपद, बुद्धिज्म में लौड बुद्धा के फुट्प्रिंट, हिंदुईज्म में हनुमान या सिवजी के फुट्प्रिंट, इसलाम और क्रिस्चैनिटी में एडम के या सैंट थॉमस के फुट्प्रिंट माने जाते हैं अब मैं आपको एक मैथेमेटिक्स से जुड़ा फैक्ट बता देता है, क्या आपको पता है कि अगर आप 111, 111, 111 को 111, 111 से मल्टिप्लाई करेंगे, तो उसका प्रोड़क्ट ये आएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 है ना कमाल का फैक्ट फैक्ट नमबर सैवन आप जो अपनी स्क्रीन पर इमेज देख रहे हैं, ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग इमेज है क्योंकि इसमें पूरी अर्थ के हिस्ट्री यानि 4.5 बिलियन इयर्स पहले जब अर्थ ओरिजिनेट हुआ था तब से लेकर अब तक के अर्थ को सिर्फ और सिर्फ एक नॉर्मल डे यानि 24 घंटे की टाइमिंग में दिखाया गया है आप देख सकते हैं कि अर्थ इस टाइमिंग पर फॉर्म हुआ सुभे चार बजे अर्थ पर लाइफ ओरिजिनेट हुई सिंगल सेल्स के रोप में लैंड प्लांट्स रात के 9 बचकर 52 मिनट पर वने डाइनसार्स रात के 10 बचकर 56 मिनट पर और हम यानि हुमन्स रात के 11 बचकर 58 मिनट और 43 सेकंड पर धर्ती पर अपियर हुए आप इससे समझ सकते हैं कि कितने कम समय में हुमन्स ने धर्ती को पूरा बदल कर रख दिया टेकनोलिजिकल एडवांस्मेंट्स के साथ साथ धर्ती को कितना नुकसान पहुचाया है आप ये तो जानते ही होंगे कि डॉल्फिन्स मोस्ट इंटेलिजेंट और स्मार्टेस्ट एनिमल्स में से एक है लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि डॉल्फिन्स टेलिफोन पर भी बात कर सकते हैं इसे समझने के लिए नैशनल जोग्रफिक किट्स की इस वेबसाइट को देखिए जिसमें साफ साफ लिखा है कि कैसे एक मदर डॉल्फिन्स अपने बेबी डॉल्फिन्स से टेलिफोन पर कनवर्सेशन करती है इस एक्सपेरिमेंट के लिए हवाई के एक अक्वेरियम में मदर और बेबी डॉल्फिन्स को अलग-अलग टैंक्स में रखा गया और इन टैंक्स को एक अंडर वाटर ओडियो लिंक से कनेक्ट किया गया और ये भी देखा गया कि कैसे दोनों डॉल्फिन्स एक दूसरे से ओडियो लिंक से कनवर्सेट करते हैं इस एक्सपेरिमेंट को अर्थ त्रष्ट के प्रेजिडेंट डॉन वाइट ने किया था क्या आप जानते हैं ट्राइको फैग्या नाम की एक अजीब सी बिमारी होती है जिसमें कि इनसान अपने ही बाल सर से खीच कर खाता है जिनको ये बिमारी होती है उनके बार बार अपने बाल खाने की वजह से उनके पेट में बालों का एक गुच्छा बन जाता है और अल्टिमेटली उनको ऑपरेट करना पड़ता है और एक बार एक 18 इयर्स ओर्ड वुमेन के पेट से सरजरी के बाद साड़े 4 किलोग्राम का हेयर बॉल यानि बालों का गुच्छा निकाला गया ये जो दिन था इसी दिन नासा के एस्टरनॉट्स ने पहली बार इस्पेस में ग्रो किया गया फूड खाया वो जुलाई की सुरुवार से ही रेड रोमेन लेट्ट्यूस को उगा रहे थे जो कि 10 अगस्त को खाया गया लेकिन इसे पूरा नहीं खाया गया क्योंकि इसका कुछ हिस्सा फ्रीज कर अर्थ पर भी भेजा गया साइंटिफिक एनलिसिस के लिए हम सब जानते हैं कि वेडिंग रिंग लेफ्ट हैंड की इस उंगली में पहनते हैं और इसका रीजन कुछ लोग ये देते हैं कि इस फिंगर की नर्व सीधा हर्ट से कनेक्ट होती है इन्सिंट एजिप्टियन्स और वेस्टन कल्चर में ये बिलीफ था कि लेफ्ट हैंड की फूर्थ फिंगर की वेडिंग डिरेक्टली हर्ट से कनेक्ट होती है और इस वेडिंग को वेना अर्मरिस कहते हैं जिसका मतलब वेडिंग औफ लग होता है लेकिन Modern Biological Studies के बाद ये पता चला कि ऐसी कोई सी भी वेन हमारी फिंगर्स में नहीं है जो की हर्ट से डारेक्टली कनेक्टेड हो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होते हैं इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और रेगुलर अपडेट्स के लिए फैसिनेटिंग फैक्स के फेस्बुक पेज को लाइक और फॉलो करें और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना ना भूले धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में